बीर्बाल दिवस भारतियाता की रक्षा के लिए कुछ भी कुछ भी कर गुजरने के संकल्प का प्रतीख है ये दिन हमें याद दिलाता है कि शावर्य की पराकास्टा के समय कम आयो माइने नहीं रखती ये उस महान विरासत का पर्व है जहां गुरु कहते थे सुरा सो पहचानिये सुरा सो पहचानिये जो लरई दिन के हेद पुर्जा पुर्जा कट मरे कभूना चाड़े खेद माता गुजरी गुरु गोविन सीजी और उनके चारों सहबजादों की वीदता और आदर्श्ट आज भी हर भारतिय को ताकत देते हैं इसलिए बीर बाल दिवस उन सच्चे वीरों के अप्रतीम शौरिय और उनको जन्म देने वाली माता के प्रती राष्ट्र की सच्ची स्रद्धान्जली है आज मैं बाबा मोतिराम महरा उनके परिवार की शहादत और दिवान टोडर मल की भक्ति को भी स्रद्धा पुर्वग याद कर रहा हूं हमारे गुरुओं के प्रती अगाद भक्ति राष्ट्र भक्ति का जो जज़्बा जगाती है यह उसकी मिशाल थे मेरे परिवार जनों मुझे खुशी है कि वीरबाल दिवस अब अंतराष्ट्य स्तर पर भी बनाए जाने लगा है इस वर्ष अमेरिका, ब्रिटन, आस्ट्रेलिया, नुजिलेंड, यूएई और ग्रीस में भी वीरबाल दिवस से जुड़े कारकम हो रहे हैं भारत के वीर साहब जादों को पुरी दुनिया और जादा जानेगी उनके महान कर्तुत्व से सीखेगी तीन सो साल पहले चमकौर और सरहिंद के लड़ाई में जो कुछ हुआ वो अमीट इतिहास है यह इतिहास बे मिसाल है उस इतिहास को हम भूला नहीं सकते उसे आने वाली पीडियों को याद दिलाते रहना बहुत जरूरी है जब अन्याय और अत्याचार का गोरंदकार था तब भी हमने निराशा को पल भर के लिए भी हावी नहीं होने दिया हम भारतियों ने स्वाविमान के साथ अत्याचारियों का सामना किया हर आयू के हमारे पुर्वजों ने तब सर्वोच बलिदान दिया था उन्होंने अपने लिए जीने के बजाए इस मिट्टी के लिए मरना पसंद किया साथियों जब तक हमने अपनी विरासत का सम्मान नहीं किया दुनिया ने भी हमारी विरासत को भाव नहीं दिया आज जब हम अपनी विरासत पर गरव कर रहें तब दुनिया का नजरिया भी बदला है मुझे खुशी है कि आज देश गुलामी की मानसिक्ता से बाहर निकल रहा है आज के भारत को अपने लोगों पर अपने सामर्थ पर अपनी प्रेणाओं पर पूरा पूरा भरोसा है आज के भारत के लिए साहिब जादों का बलिदान राष्ट्रिय प्रेणा का विशय है आज के भारत में भगवान बिर्सामुंडा का बलिदान गोविन गुरु का बलिदान पूरे राष्ट्र को प्रेणना देता है और जब कोई देश अपनी विरासत पर ऐसे गर्व करते हुए आगे बढ़ता है तो दुनिया भी उसे सम्मान से देखती है सम्मान देती है साथियों आज पूरी दुनिया भारत भूमी को अवसरों की भूमी उसमें सबसे प्रथम पंक्ति में रखता है आज भारत उस्टेक पर है जब बड़ी वैश्विक चुनोतियों के समवजान में भारत बड़ी भूमी का निभा रहा है अर्थ व्यवस्ता हो विज्ञान हो अनुसंधान हो खेल हो नीती रणनीती हो आज हर पहलो में भारत नई बुलंदी की तरफ जा रहा है और इसलिए ही मैंने लाल के लिए से कहा था यही समय है सही समय है यह भारत का समय है आने वाले पती साल भारत के सामर्थ की पराकास्ता का प्रतंड प्रदर्शन करेंगे और इसके लिए हमें पंच प्राणों पर चलना होगा अपने राष्ट्रिय चलित्र को और ससक्त करना होगा हमें एक पल भी गवाना नहीं है हमें एक पल भी ठहरना नहीं है गुरुआ ने हमें यही सीख तब भी दी थी और उनकी यही सीख आज भी है हमें इस मिट्टी की आन बान शान के लिए जीना है हमें देश को बहतर बनाने के लिए जीना है